दोस्तों नमस्कार। जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद विधानसभा चुनाव होने जा रहा है। इस बीच झेलम और गंगा का पानी हिंद महासागर में मिल चुका है। धारा 370 अतीत की बात हो चुकी है, लेकिन इस बार के विधानसभा चुनाव में अभी भी ये प्रमुख मुद्दा बना हुआ है। जहां बीजेपी कह रही है कि 370 अब कभी वापस नहीं लौट सकता, तो वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस और pdp जैसी पार्टी इसे फिर से लागू करने की बात कह रही है, तो वहीं कांग्रेस पूर्ण राज्य का दर्जा देने की बात कहकर 370 पर बचकर निकलने की कोशिश कर रही है। लेकिन इन राजनीतिक मुद्दों के बीच जनता आखिर किसे सुन रही है? इस बार जम्मू कश्मीर में किसका पलड़ा भारी है? चलिए आज के वीडियो में ओपिनियन पोल के जरिए इसे जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन ओपिनियन पोल से पहले आपको जम्मू कश्मीर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में बता देते हैं, क्योंकि 2014 के मुकाबले जम्मू कश्मीर में बहुत कुछ बदल चुका है। विशेष राज्य का दर्जा देने वाला आर्टिकल 370 अब हट चुका है। लद्दाख को अलग करके जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है और परिसीमन के जरिए सात सीटें बढ़ा दी गई हैं। 2014 के में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान जम्मू कश्मीर में कुल 111 सीटें थीं। इनमें से 24 सीटें पाकिस्तान अधिकृत जम्मू कश्मीर यानी पीओके के लिए रिजर्व है, जहां चुनाव नहीं हुए। बाकी सतासी सीटों पर चुनाव हुआ था, जिसमें लद्दाख की चार सीटें भी शामिल थी। आपको मालूम ही होगा कि 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 का हटाने के बाद जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में बांट दिया गया था। जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों ही हिस्से को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। जम्मू कश्मीर में विधानसभा बनी, लेकिन लद्दाख में नहीं बनी। तो इस तरह जम्मू कश्मीर के विधानसभा में चार सीटें कम हो जानी चाहिए थी और पीओके वाली 24 रिजर्व सीटें छोड़कर वहां के विधानसभा में सिर्फ तिरासी सीटें ही बचनी चाहिए थी। लेकिन वहां पर परिसीमन यानी डीलिमिटेशन कराया गया। जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग ने 5 मई 2022 को अपनी रिपोर्ट पेश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू और कश्मीर में सात विधानसभा सीटें बढ़ाई गई। इस तरह वहां 90 विधानसभा सीटें हो गई। जम्मू डिवीजन में छः सीटें बढ़ाकर 43 विधानसभा सीटें की गई और कश्मीर घाटी में एक सीटें जोड़कर सैंतालीस सीटें बनाई गई। इस तरह वहां पर इस बार तीन चरणों में 18 सितंबर, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को वोटिंग होगी। सबसे पहले आपको पिछले विधानसभा का विधानसभा चुनाव का रिजल्ट बता देते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको 2014 के जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के परिणामों के बारे में बता देते हैं। उस वक्त जम्मू कश्मीर में टोटल सतासी सीटें थी और अब आपको ये भी बता दें कि 2014 के बाद से अब तक जम्मू कश्मीर में विधानसभा के चुनाव नहीं हुए हैं। इस चुनाव में pdp सबसे बड़ी पार्टी थी सीटों के लिहाज से, लेकिन वोटिंग प्रतिशत में बीजेपी जो है वो सबसे आगे थी। बीजेपी को 22.98% वोट मिला था, वहीं pdp को 22.87% वोट मिला था। इसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस को 20.77% वोट मिला था और कांग्रेस को अठारह पॉइंट जीरो एक पॉइंट परसेंट जो है यहाँ पर वोट मिला था। लेकिन अगर सीटों के हिसाब से देखें तो pdp को जो है वो 28 सीटें मिली थी और बीजेपी को 25 सीटें मिली थी। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस को 15 सीटें मिली थी और कांग्रेस को यहाँ पर 12 सीटें और सीपीएम को एक सीट और इंडिपेंडेंट को यहाँ पर तीन सीटें जो है जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव में दो हज़ार चौदह में मिला था। बाद में जो है यहाँ पर Pdp और बीजेपी ने यहाँ पर गठबंधन करके जो है सरकार बना ली थी। हालांकि कुछ दिनों तक जो है यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा रहा और उसके बाद फिर बीजेपी और Pdp के बीच गठबंधन होता है और मुफ्ती सईद जो है यहाँ Jammu kashmir के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। और फिर जब मुफ्ती सईद की मृत्यु हो जाती है तो उनके बाद उनकी बेटी mehbuba mufti जो है वो वहाँ पर Jammu kashmir में मुख्यमंत्री बनती है। हालांकि 2018 में बीजेपी और जो Pdp का गठबंधन था वो टूट जाता है, बीजेपी जो है वो समर्थन वापस ले लेती है। लेकिन अगर 2014 के जो जो परिणाम आए थे, जो रिजल्ट आए थे, इसे और थोड़ा आप समझना चाहते हैं तो हम कुछ तीन डिवीज़नों पर बात कर लेते हैं, क्योंकि Jammu kashmir में उसमें कश्मीर डिवीज़न था, लद्दाख और जम्मू के डिवीज़न थे, तो तीनों जगह जो है अलग अलग पार्टियों का वर्चस्व है। कश्मीर डिवीज़न में जो है टोटल छियालीस सीटें थी, जहां बीजेपी का खाता नहीं खुला, एक भी सीटें नहीं आई। और वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस का यहाँ पर जो है वो उनको जो है टोटल 12 सीटें मिलती है। इसके बाद Pdp यहाँ पर सबसे ज़्यादा सीटें लेने में सफल होती है और उन्हें 25 सीटें मिलती है और कांग्रेस को 4 सीट और अदर्स को यहाँ पर 5 सीटें मिलती है। लद्दाख के रीजन में 4 सीटें थी उस वक्त, बीजेपी को यहाँ एक भी सीट नहीं मिलती है, नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी एक भी सीट नहीं मिलती है, Pdp भी यहाँ पर जीरो जाती है, लेकिन कांग्रेस को यहाँ पर 3 सीटें मिलती है और अदर्स के खाते में एक सीटें जाती है। बात जम्मू रीजन की करते हैं। जम्मू रीजन में कुल सैंतीस सीटें थी उस वक्त और यहाँ पर बीजेपी को जो है 25 सीटें मिलती है, यानी बीजेपी सबसे ज़्यादा जो सीट है वो जम्मू रीजन में लेती है। और उसके अलावा नेशनल कॉन्फ्रेंस को जो है वो तीन सीटें यहाँ पर मिलती है और Pdp को तीन सीटें मिलती है, कांग्रेस को पाँच सीटें और अदर्स के खाते में जो है यहाँ पर एक सीटें जाती है। तो ये था Jammu kashmir के 2014 का परिणाम। अब हम आते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में, जब यहाँ पर लोकसभा चुनाव हुए और कह सकते हैं कि आर्टिकल 370 हटने के बाद पहली बार Jammu kashmir में एक बड़ा चुनाव होता है। तो ये चुनाव अपने आप में दिलचस्प था कि यहाँ पर क्या होता है। हालांकि जो वहाँ की दो जो बड़ी पार्टी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस और Pdp, दोनों जो है इंडिया अलायंस के साथ नहीं जुड़ती है, यानी कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और Pdp जो है अलग अलग यहाँ पर चुनाव लड़ती है। बीजेपी को यहाँ पर जो है वोट परसेंट के हिसाब से देखा जाए तो बीजेपी को चौबीस पॉइंट तीन छः परसेंट वोट मिलता है, कांग्रेस को उन्नीस पॉइंट तीन आठ परसेंट यहाँ पर वोट देखने को मिलता है और नेशनल कॉन्फ्रेंस को बाईस पॉइंट तीन जीरो परसेंट जो है वोट देखने को मिलता है और Pdp को आठ पॉइंट चार आठ परसेंट वोट देखने को मिलता है और अदर्स के खाते में तेईस पॉइंट नौ चार परसेंट जो है वोट मिलता है। अगर यहाँ पर बात की जाए तो बीजेपी को दो सीटें मिलती है, टोटल पाँच लोकसभा सीटें हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस को दो लोकसभा सीटें मिलती है, कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिलती है और Pdp को भी जो यहाँ पर झटका लगता है, mehbuba mufti खुद जो है चुनाव हार जाती है और उन्हें एक भी सीट नहीं मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर एक निर्दलीय उम्मीदवार यहाँ से चुनाव जीतने में कामयाब होते हैं। तो ये था 2024 के लोकसभा चुनाव का रिजल्ट। अब हम चलते हैं ओपिनियन पोल पर, जो अभी ताज़ा ओपिनियन पोल आया है। क्या इस बार जो है कश्मीर में किसकी सरकार बनने वाली है, क्या यहाँ पर बीजेपी इस बार सरकार बना लेगी, क्योंकि डिलिमिटेशन के बाद कहा जा रहा था कि शायद बीजेपी के लिए यहाँ पर जो है मौके बढ़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। लोकपोल का ये ओपिनियन पोल है, यहाँ पर अब नब्बे सीटें हो गई है। तो वोटिंग परसेंटेज पहले देख लेते हैं तो बीजेपी को यहाँ पर 28 से 30 परसेंट जो है वोट परसेंट आने का अनुमान जो है लगाया गया है। वहीं इंडिया गठबंधन इस बार जो है NC यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस जो फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला जो हैं उन उनकी जो पार्टी है और कांग्रेस दोनों का जो है यहाँ पर गठबंधन है, तो उनके गठबंधन को सबसे ज़्यादा वोट परसेंट यहाँ पर दिखाया जा रहा है 40 से 42 परसेंट, यानी यहाँ पर इस बार वो लीड ले सकती है, सबसे बड़ी पार्टी के रूप में कश्मीर में उभर सकती है। इसके बाद बात करें Pdp की, तो Pdp यहाँ पर 18 से 20 परसेंट जो है वोट Pdp को मिल सकता है, यानी mehbuba mufti की पार्टी को। और वहीं दूसरे दलों को, अन्य दलों को यहाँ पर 10 से 13 परसेंट जो है वोट शेयर मिलता हुआ दिख सकता है। अब अगर सीटों की बात करें तो सीटों की बात कर लेते हैं तो बीजेपी को 23 से 26 सीटें यहाँ पर मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है जम्मू कश्मीर में, और इंडिया गठबंधन को यानी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिलाकर इक्यावन से छप्पन सीटें मिलने की संभावना लगाई जा रही है। यानी यहाँ पर इन दोनों पार्टियों का जो गठबंधन है उसे बहुमत जो है जम्मू कश्मीर के इस, इस चुनाव में मिल सकता है। ये ओपिनियन पोल, लोक पोल का ओपिनियन पोल जो है वो बता रहा है। अब बात अगर Pdp की करें तो Pdp को एक बार फिर विधानसभा चुनाव में भी जो है वो झटका देखने को मिल रहा है और उन्हें सिर्फ चार से आठ सीटें ही मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है और अन्य के खाते में यहाँ पे तीन से सात सीटें मिलने की बात की जा रही है। तो ये जो है जम्मू कश्मीर को लेकर लोकपोल का ओपिनियन पोल है। आपको क्या लगता है कि इस बार जम्मू कश्मीर में किसकी सरकार बन सकती है? क्या वहाँ बीजेपी सरकार बना सकती है या फिर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो अलायंस है वहाँ पर सरकार बनाने में कामयाब हो जाएगी? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।